Hello friends, मैं हूं Anita, welcome back to our channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ मेरे सिरामिक के प्लेट को मैंने किस तरह से डेकोरेट किया है वॉल पे, उसे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। मैंने आप लोगों के साथ मेरी सिरामिक आइटम्स की शॉपिंग शेयर की थी जो आप लोगों ने बहुत पसंद की। तो उस प्लेट को मैंने इस तरह से चार प्लेट मैंने ख़रीदे थे और उसे मैंने किस तरह से वॉल पे डेकोरेट किया है, किस तरह से इसे हैंग किया है, वही मैं आप सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। शायद आप लोगों को पसंद आए, आप लोग कुछ ऐसा करना चाहते हो तो आपको कुछ आइडिया मिलेगा, आप लोगों के लिए ये वीडियो यूज़फुल होगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं कि इस प्लेट को मैंने कैसे रेडी किया वॉल पे हैंग करने के लिए। देखिए, इस तरह से मैंने ये चार प्लेट लिया था जिसे मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। एक ही साइज़ के मैंने ये चार प्लेट लिए हैं और यहाँ पे ये चार प्लेट आप इसे सर्विंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे कुछ डेकोरेशन के हिसाब से लिया था, मैंने आप लोगों से कहा था। तो इसे मैं यहाँ पे वॉल पे हैंग करने के लिए यूज़ करूँगी। तो जिसके लिए हमें हैंग करने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसमें से एक है ये एमसील। बहुत ही ईजिली हार्डवेयर वालों के यहाँ मिल जाता है, हार्डवेयर शॉप पे से आप इसे ले सकते हैं और बहुत ही सस्ता होता है, तीस रुपये में ये पैकेट मिल जाता है। उसी के साथ ये चार मैंने ये हैंगिंग हुक लिया है, ये भी हम मुझे पाँच रुपये में एक पीस मिला है, मतलब ट्वेंटी रुपीज़ का ये हो गया और थर्टी रुपीज़ का एमसील मिल गया, मतलब फिफ्टी रुपीज़ में हमारा वॉल डेकोरेशन का आइटम मिल गया है। तो उसी के साथ एक मैंने ये ऐसे ब्रश ले लिया है, आप कोई भी स्क्रू ड्राइवर ले ले या पेंसिल ले ले या इस तरह से ब्रश ले ले, क्योंकि इसे हमें एमसील को सेट करने के लिए इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम एमसील को लेंगे और इस तरह से एमसील देखिए दो पैक में आता है, दो टाइप के इसमें मटेरियल होते हैं, तो दोनों को हमें थोड़ा-थोड़ा लेना है, एक साथ हमें सभी को मिक्स नहीं करना है, जितनी ज़रूरत है उतना ही मिक्स करेंगे, क्योंकि मिक्स कर लेने के बाद फिर उसे हमें तुरंत ही यूज़ करना रहता है, तो इसलिए आप थोड़ा-थोड़ा ही इसे यूज़ करें जितना आपको ज़रूरत हो। तो यहाँ पे देखिए मैं ये ब्लैक वाला और ये वाइट वाला, एक में ब्लैक कलर है और एक में इस तरह से थोड़ा ऑफ वाइट है, तो दोनों को हम सेम पोर्शन में लेंगे और दोनों को अच्छी तरह से इस तरह से मसल के हमें मिक्स कर लेना है। आज मैं जो आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ, ये बहुत ही आसानी से हम इसे घर में बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे इसे अगर इस तरह के हम सिरामिक के प्लेट जो वॉल हैंगिंग के लिए होते हैं, आप इसे अगर ऑनलाइन सर्च करेंगे तो बहुत ही कॉस्टली ये मिलता है। इसलिए आप इसे इस तरह से प्लेट ख़रीद के और बहुत ही आराम से घर पे इसे इस तरह से बना सकते हैं। तो इसलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी मैं ये जो भी मेरा आइडिया है मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूं। तो देखिए इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा पोर्शन लेना है इसमें से और प्लेट को इस तरह से उल्टा करके फिर उसमें हमें बेस, बेस बनाना है। पहले थोड़ा सा पोर्शन हम लेंगे और नीचे की तरफ पहले इस तरह से बेस बनाएंगे। यहाँ पे आपको कुछ भी फेविकॉल या कोई भी ग्लू गन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्ट ये अच्छी तरह से प्लेट पे चिपक जाएगा। तो देखिए इस तरह से इसे मैंने थोड़ा सा पोर्शन ले लिया है और इसे थोड़ा इस तरह से रेक्टेंगल शेप करके, क्योंकि हमारा जैसे हुक है उसी शेप में हमें इसे मतलब साइज़ में करना है। तो देखिए इस तरह से इसे मैंने यहाँ पे चिपका दिया है, बहुत ही आराम से चिपक जाता है। तो इस तरह से इसे हमें चिपका देना है और बहुत ज़्यादा मोटा हमें लेयर नहीं रखना है। तो इस तरह से चिपका देने के बाद फिर उसके ऊपर हम इसे जो हमने हुक लिया है इसे इस पे प्रेस करेंगे। तो इस तरह से हमें एक बेस बनाना है और बेस के ऊपर हमें ये हुक को चिपका देना है। तो देखिए इस तरह से लंबे में लेना है, जितने पोर्शन में साइज़ में आपका हुक हो। तो इस तरह से इसमें हम इसे प्रेस कर देंगे और एकदम देखिए साइज़ में नीचे का बेस रेडी हुआ है। और उसमें इस तरह से स्टिक कर देने के बाद मतलब प्रेस कर देना है हमें। और प्रेस कर देने के बाद फिर ऊपर से फिर से हमें बेस से इसे बेस के ऊपर भी हमें हुक के ऊपर फिर से मटेरियल को चिपकाना है। और ये ध्यान देना है, देखिए इस तरह से प्रेस करने के बाद इसमें गैप होना चाहिए। अगर अच्छे से इस तरह से गैप नहीं होगा तो जब इसे हम दीवार पे हैंग करेंगे तो ये बराबर से हैंग नहीं होगा, टेढ़ा लगेगा। तो इस तरह से ये चीज़ का हमें बहुत ही ज़्यादा खास ध्यान देना है। बेस के ऊपर हुक को इस तरह से प्रेस कर देने के बाद देखिए इस तरह से हमें बार बार देख के चेक कर लेना है, क्योंकि एक बार जब ये सूख जाएगा तो हम इस पर कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए इस चीज़ का बहुत ध्यान देना है। और ऊपर से फिर से हम ऊपर से इस तरह से उसे एमसील को फिर से लगा देंगे कि दोनों तरफ से अच्छे से ये मजबूत सा बन जाए कि जब इसे हम टांगें तो बिल्कुल ये सिक्योर रहे। तो इस तरह से इसे हमें प्रेस करना है और ध्यान ये देना है कि जो हमारा अंदर कील को लटकाने के लिए जो पोर्शन है वो बिल्कुल उस पर एमसील नहीं लगना चाहिए, नहीं तो अगर वहाँ वो कवर हो जाएगा तो हमारा जब हम उसे वॉल पे खीले को डालेंगे तो वो उसमें जाएगा नहीं, तो वो बराबर से लटकेगा नहीं। तो देखिए यहाँ पे एमसील थोड़ा सा मेरा ऊपर की तरफ हो गया है, तो उसे आप इस तरह से उसे सेट कर दें, नीचे की तरफ प्रेस कर दें कि अच्छी तरह से वो वहाँ पे जगह बन जाए और अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से अच्छे से हमें सेट कर देना है। देखिए एक प्लेट हमारा रेडी हो चुका है। तो इसी तरह से हम बाकी के भी प्लेट रेडी कर लेते हैं और प्लेट को इस तरह से सभी में हैंग लगा देने के बाद हैंगिंग हुक, फिर इसे हम 8 से 10 घंटे सूखने देंगे। जितनी अच्छी तरह से ये सूखेगा उतना अच्छा ये मजबूत बनेगा। तो देखिए इस तरह से मेरे चारों प्लेट में ये अच्छी तरह से एमसील सूख गया है और रेडी हो चुके हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए बहुत ही अच्छी तरह से ये चारों सूख के रेडी हो चुके हैं। और लास्ट वाला देखिए मेरे से भी गलती हो गई कि उसमें वो बहुत ही हुक अंदर की तरफ चला गया, जो मतलब कील लगाने के बाद, और उसमें वो बराबर से हैंग नहीं हो पाता, तो इसलिए फिर मुझे एक अलग से फिर से हुक लगाना पड़ा। तो ये चीज़ का आप विशेष ध्यान दें। तो इस तरह से हमारे प्लेट रेडी हो गए हैं। तो इसे मैं आपको हैंग करके दिखाती हूँ वॉल पे। तो देखिए बहुत ही सुंदर दिख रहा है वॉल पे। तो इस तरह से आप भी इस आइडिया को यूज़ कर सकते हैं अगर आपको इस तरह के शौक़ हैं आपके वॉल को डेकोरेट करने के लिए। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही बेल का भी बटन ज़रूर प्रेस करना कि मेरी आने वाली अगली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.